नमस्कार दोस्तों, Aakar IAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मैं राकेश नागर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसे कि आपको जानकारी है, हम प्रबंधन की कक्षाओं में निरंतर स्टडी कर रहे हैं। तो हमने शुरुआत में जहाँ से क्लासेस स्टार्ट की थी वहाँ पर आपको बताया था कि जो प्रबंधन है, जो मैनेजमेंट है, उसका सबसे पहला काम होता है नियोजन या प्लानिंग या योजना बनाना, जिसमें प्रबंधक जो होता है, मैनेजर जो होता है या कंपनी का मालिक जो होता है, वो भविष्य का निर्धारण करता है या यूँ कहते हैं कि पूर्वानुमान लगाता है और भविष्य में उसे क्या-क्या काम करना है उन सारी चीजों का एक खाका तैयार करता है, अपने संगठन के लक्ष्य तय करता है, संगठन के लिए जो कार्यक्रम है, जो नीतियाँ हैं, उनका निर्धारण करता है। अब ये सारा का सारा पार्ट जो है प्रबंधन का सबसे पहला या प्राथमिक पार्ट कहलाता है, प्राथमिक कार्य कहलाता है। और प्रबंधन की इन सारी प्रक्रियाओं से आगे गुजरता हुआ जो प्रबंधक होता है वो नियोजन करता है, संगठन करता है, समन्वय करता है, अभिप्रेरण करता है। ये सारी प्रक्रिया एक के बाद एक प्रबंधन की चलती रहती है। और सबसे अंत में जो आता है वो आता है नियंत्रण, जिसे हम कहते हैं कंट्रोल। हम सबको पता है कि जो नीतियाँ निर्धारित की गई है, जो लक्ष्य तय किए गए हैं, जो कार्यक्रम डिजाइन किए गए हैं, वो संगठन के अंदर सुचारू रूप से संचालित हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, संगठन अपने जो लक्ष्य है उनकी ओर बढ़ रहा है, नहीं बढ़ रहा है, इन सारी चीजों को तय करने के लिए संगठन में नियंत्रण बड़ा ही आवश्यक अंग होता है, बड़ा ही महत्वपूर्ण अंग होता है। सवाल एक ये से भी पूछ सकता है आपसे, बहुत सिंपल, कि प्रबंधन का सबसे अंतिम कार्य क्या है? तो प्रबंधन का सबसे अंतिम कार्य जो है वो नियंत्रण ही होता है। अब अगर हम कहें कि ये नियंत्रण होता क्या है, तो नियंत्रण के संबंध में कुछ परिभाषाएँ हमारे सामने यहाँ पर दी हुई हैं, जिनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, फिर इसके आशय को समझेंगे। जैसे हेनरी फेयोल एक महोदय, हेनरी फेयोल महोदय हैं, क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं कि नियंत्रण का आशय यह सत्यापित करना है कि सभी कार्य अपनाई गई योजना के अनुसार, ठीक है, अर्थात जो हमने नियोजन में योजना बनाई थी उसके अनुसार सारे कार्य हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, जो कार्य है वो दिए गए निर्देशों और निर्धारित नियमों के अनुसार हो रहे हैं या नहीं हो रहे। अगर इनमें कोई त्रुटियाँ हैं, अर्थात इसमें कोई दुर्बलता है, ठीक है, तो उनका पता लगाया जाता है और प्रयास किया जाता है कि इन दुर्बलताओं में, इन विचलनों में क्या किया जाए, सुधार किया जाए और भविष्य में इस तरह की गलतियों की पुनरावृत्ति को रोका जाए। इस तरह से फेयोल महोदय नियंत्रण को परिभाषित करते हैं। उसी तरह से हम देखें फेयोल के अलावा जॉर्ज आर टेरी महोदय हैं, ये भी नियंत्रण की परिभाषा देते हैं और कहते हैं कि नियंत्रण का अर्थ यह निर्धारण करना है कि क्या किया जा रहा है। ठीक है, नियंत्रण क्या करता है, जो कंट्रोलर होता है, जो सुपरवाइजर होता है, वो यही तो देखता है सुपरवाइजर जो होता है वो 10 कर्मचारियों के ऊपर एक सुपरवाइजर होता है। उसका काम है कि ठीक ढंग से कर्मचारी काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो प्रबंधक है या जो मैनेजमेंट है वो उस सुपरवाइजर के माध्यम से ही संगठन के अंदर या अपने उद्योग के अंदर या अपने व्यवसाय के अंदर नियंत्रण रखने का काम करता है। वो क्या करता है सुपरवाइजर, तो वो ये देखता है कि क्या किया जा रहा है, अर्थात निष्पादन का मूल्यांकन करना और यदि आवश्यक हो तो सुधारात्मक कदम उठाना जिससे निष्पादन योजना के अनुसार हो सके। ठीक है, तो बहुत सिंपल सी बात है। नियोजन क्या है? नियोजन सीधे तौर पर हम ये कह रहे हैं कि जो लक्ष्य हमने तय किए थे, जो योजना हमने बनाई थी, उसके अनुसार हमारा संगठन काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसको देखना। यदि मान लो, ठीक है, यदि मान लो ऐसा कोई पाया जाता है कि जो हमारे वास्तविक लक्ष्य हैं और जो हमारे इच्छित लक्ष्य हैं, मतलब हमने जो चाहा है वैसा काम नहीं हो रहा है वास्तविक रूप से, तो इनके बीच में विचलन होंगे, डेविएशन होगा। ठीक है, जैसे मान लो हम ये कह सकते हैं कि किसी माह में हमने उत्पादन के लिए, उत्पादन के क्या तय किए हैं, लक्ष्य तय किए हैं। उत्पादन के जो लक्ष्य हैं एक माह में हमने तय किए हैं कि हमें 100 यूनिट किसी चीज की उत्पादित करना है, ये हमारा लक्ष्य है। लेकिन वास्तविक उत्पादन की अगर हम बात करेंगे तो जो हमारा वास्तविक उत्पादन है मान लो 80 यूनिट हुआ है, तो ये 80 यूनिट हमारा वास्तविक उत्पादन है और 100 यूनिट हमने क्या किया था, टारगेट किया था। तो ये वास्तविक उत्पादन जो हमारे लक्षित उत्पादन है, इन दोनों के बीच में एक डेविएशन, एक विचलन है। कितनी यूनिट का, 20 यूनिट हमने क्या की है, कम उत्पादित की है। ठीक है, तो ये जो विचलन है इसका पता लगाना और यदि इस विचलन के जो कारण है उनका जानकारी निकाल करके उसमें सुधारात्मक कार्रवाई करना ताकि भविष्य में ये विचलन दोहराव ना हो सके, या यूँ कह सके हम कि जो हमारे लक्ष्य है उसके अनुसार ही हमारा संगठन काम कर सके। यही सारे काम किसके हैं, हमारे नियंत्रण के या कंट्रोल के। आगे हम देखें कि जो कंट्रोल है, नियंत्रण है, जिसके माध्यम से हमें हमारे संगठन को इच्छित लक्ष्यों की दिशा में आगे बढ़ाना है, या यूँ कह दें कि संगठन को नियंत्रित रखना है, संगठन को लक्ष्यों के साथ बाँध करके रखना है। किसके माध्यम से? नियंत्रण के माध्यम से। अब इसकी विशेषता क्या-क्या है, सबसे पहले हम बात करें तो ये प्रबंधकीय कार्य, बहुत सिंपल सी बात है कि नियंत्रण जो है वो किसका काम है, प्रबंधक का, मैनेजमेंट का। ठीक है, और इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, तो इसकी शुरुआत जब से हम संगठन बनाएँगे तब से ही होगी। जैसे अगर मान लो हमने पूर्वानुमान लगा करके लक्ष्य तय किए हैं संगठन के लिए और एक योजना बना ली है, खाका तैयार कर लिया है कि हमें हमारे संगठन में ये सारे काम करने हैं, हमारे व्यवसाय में हमें ये, ये काम करने हैं। अब हम क्या करेंगे कि पहले दिन से लोगों को नियुक्त करेंगे, लोगों को कार्य बांटेंगे। अब जैसे ही लोगों को नियुक्त करके लोगों को हमने कार्य बांट दिए, उसी दिन से नियंत्रण की प्रक्रिया हमारी शुरू हो जाती है। नियंत्रण की प्रक्रिया लगातार चलती रहती है और यह मूलतः किसका काम है, प्रबंधक का काम है।
फिर हम देखें तो ये कैसी प्रक्रिया है? गत्यात्मक, डायनामिक। डायनामिक का मतलब ये कह सकते हैं हम कि सीधे सीधे ये प्रक्रिया अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग रूप से लागू होती है। अर्थात जो नियंत्रण है, जो कंट्रोल है, वो हर परिस्थिति में, हर गतिविधि पर और हर व्यक्ति पर एक जैसे रूप में लागू नहीं होती है, ये बदलती रहती है, ये कैसी है? डायनामिक है। फिर हमने कहा सभी स्तरों पर लागू होती है, बिल्कुल सही है। जो मालिक होता है उस पर भी कुछ कंट्रोल होते हैं, फिर मालिक के नीचे जो सुपीरियर या वरिष्ठ मैनेजर होते हैं उनके ऊपर भी नियंत्रण होता है। वरिष्ठ मैनेजर जो होते हैं, प्रबंधक जो होते हैं, उनके नीचे अधीनस्थ प्रबंधक होते हैं, उनके नीचे सुपरवाइजर होते हैं, उनके नीचे श्रमिक होते हैं। तो हर स्तर पर कंट्रोल का काम होता है। फिर हमने कहा कि हस्तक्षेप से भिन्न, अब एक चीज तो यह होती है कि जहाँ पर श्रमिक काम कर रहे हैं वहाँ पर मैनेजर या सुपरवाइजर जाके बार-बार हस्तक्षेप करे, ठीक है, बार-बार चेक करे कि क्या करा, क्या करा आपने, क्या नहीं किया, ठीक है। एक तो ये होता है जिससे हस्तक्षेप होने से या बार-बार चेक करने से क्या होती है, नकारात्मकता आती है, ठीक है। तो हम ये कह रहे हैं कि जो नियंत्रण है वो हस्तक्षेप से क्या है, भिन्न है, ठीक है। इसमें केवल दूर खड़े होकर के देखा जाता है और ये तय किया जाता है कि संगठन सही दिशा में काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये इसका मतलब, नियंत्रण का मतलब कार्य के दौरान श्रमिकों या अन्य स्तर के प्रबंधकों के कार्यों में हस्तक्षेप करना बिल्कुल भी नहीं है। फिर नियोजन पर आधारित होता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने जो लक्ष्य तय किए हैं, जो नियोजन किया है, जो प्लानिंग की है, उसके दिशा में ही हमें नियंत्रण करना होगा। जैसे हमने अभी यहाँ एग्जाम्पल लिया था कि हमने लक्ष्य तय किए हैं कितने, 100 यूनिट रोज उत्पादित करने के, ठीक है। अब ये क्या है हमारा, ये है हमारा नियोजन, ये है हमारी प्लानिंग। इस प्लानिंग के अनुसार ही हमें क्या करना है, नियंत्रण करना है। यदि मान लो हमारे संगठन में कोई नियोजन नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है, तो स्वाभाविक रूप से वहाँ पर कंट्रोल भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि कंट्रोल करने के लिए हमें पहले तय तो करना होगा कि किसके आधार पर हमें मूल्यांकन करना है। तो मूल्यांकन किस आधार पर होता है, इसमें नियोजन के आधार पर ही होता है। फिर क्या होता है, ये तथ्यों पर आधारित होता है, ये केवल भावनाओं पर आधारित नहीं होता, केवल इमोशन इसमें नहीं होते हैं, ये तथ्यों पर आधारित होता है। जैसे हम जाकर के खड़े हो गए जहाँ पर उत्पादन हो रहा है और वहाँ पर कितनी यूनिट उत्पादित हुई है, तो 80 यूनिट उत्पादित हुई है, लेकिन हमने तो ये पूछा ही नहीं और जाकर के सीधे हम क्या करने लगे, जो श्रमिक हैं उनको डांटना शुरू कर दिया कि आप लोग कामचोर हो, आप काम नहीं करते हो, आप मेहनत नहीं कर रहे हो, उत्पादन ठीक से नहीं हो रहा है, ठीक है। या कोई श्रमिक हमें अच्छा नहीं लगता है या कोई अधीनस्थ हमें अच्छा नहीं लगता तो हम जबरदस्ती उसे डांटे, अभी डांटने के लिए या उसे कुछ सुनाने के लिए, उस पर नियंत्रण रखने के लिए कुछ तथ्य होने चाहिए। तथ्य क्या है कि हमने लक्ष्य रखा था 100 यूनिट उत्पादन का और आपने उत्पादन किया है केवल 80। तो जो 80 उत्पादन हुआ है अर्थात 20 का जो विचलन है, 20 का 20 यूनिट कम उत्पादित हुई है, जो गड्ढा है, जो गैप है, वो क्या है, वो कहीं ना कहीं डांटने का या नियंत्रण करने का कारण बनेगा। तो वो 20 यूनिट का उत्पादन नहीं हुआ, वो क्या है, वो तथ्य है। बिना तथ्यों के तो कोई नियंत्रण हो ही नहीं सकता। फिर इसमें क्या होती है, सुधारात्मक कार्रवाई होती है। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी बात है कि यदि मान लो नियंत्रण किया गया, मतलब नियोजन हुआ, कुछ लक्ष्य तय किए गए, उसके अनुसार संगठन ने प्रयास किया, लेकिन संगठन अपने लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाया, तो जो 20 यूनिट कम उत्पादित हुई है वो क्यों कम हुई है, उसके कारण को जाना जाता है और कारण को जान करके उस कारण को खत्म किया जाता है, ताकि भविष्य में हमने जो लक्ष्य तय किए हैं 100 यूनिट उत्पादन के, वो लक्ष्यों के अनुसार उत्पादन हमारा संगठन कर सके। फिर हमने एक बात यहां पर कही है कि नियंत्रण सतत प्रक्रिया है, यह शुरुआत से शुरू होता है और अंत तक चलता ही रहता है, जब तक कि आपका संगठन काम करेगा, यह कभी रुकता नहीं है। क्योंकि नियंत्रण रुका तो संगठन में शिथिलता आ जाएगी। जैसे कंट्रोल सुपरवाइजर अगर मान लो छुट्टी पर है तो जो श्रमिक है वो ठीक ढंग से काम नहीं करेंगे, सुपरवाइजर को वहां होना अनिवार्य है, ठीक है, ताकि वो देखता रहे कि ठीक ढंग से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। जिस दिन सुपरवाइजर नहीं होगा या सुपरवाइजर लापरवाही करेगा, सुपरवाइजर कहीं चला जाएगा, श्रमिक काम को बिगाड़ देंगे। ऐसा सामान्यतः होता है, देखा गया है। इसलिए हम कहते हैं कि प्रबंधन के अंदर नियंत्रण जो है वो क्या है, सतत प्रक्रिया है। फिर ये संवेदनात्मक और अभिप्रेरणात्मक दोनों ही होता है, ठीक है। जैसे अगर मान लो नियंत्रण नहीं होगा तो हमें ये पता ही नहीं चलेगा कि कितना उत्पादन हुआ है, ठीक है। अब अगर मान लो किसी व्यक्ति ने जो उसे लक्ष्य दिए थे उससे कम उत्पादन किया है तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई होगी। और कोई ऐसा व्यक्ति भी है जिसने जो लक्ष्य दिए थे उससे ज्यादा या उससे अच्छा उत्पादन करके दिया है तो स्वाभाविक रूप से उसे क्या दिया जाएगा, पुरस्कार दिया जाएगा, उसे सम्मान दिया जाएगा। तो पुरस्कार सम्मान देकर के या दंड देकर के व्यक्ति जो वहां पर काम कर रहे हैं श्रमिक, उनको संवेदनात्मक और अभिप्रेरणात्मक रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। किसके माध्यम से? इसी नियंत्रण या कंट्रोल के माध्यम से। क्लियर है? तो ये हमारे नियंत्रण की कुछ विशेषताएं हैं, बहुत सिंपल है, साधारण है। आगे हम देखें तो जो नियोजन होता है, नियोजन या यूं कहते हैं हम कि प्लानिंग और कंट्रोल, इन दोनों के बीच में क्या संबंध है, क्या वास्तव में इन दोनों का आपस में संबंध है? तो सीधे तौर पर हम कह सकते हैं कि एक दूसरे से बहुत ही गहराई से या नजदीकी से जुड़े हुए, जैसा कि यहां पर शब्द यूज किया गया है, ये इनमें क्या है, चोली दामन का साथ है, ठीक है। अर्थात ये एक दूसरे के बिना अर्थहीन और प्रभावहीन हो जाते हैं, ठीक है। यदि मान लो नियोजन बनाया गया, कोई प्लानिंग बनाई गई और कंट्रोल नहीं रखा गया, तो प्लानिंग केवल और केवल क्या हो जाएगी, एक तरह की कागजी कार्रवाई हो जाएगी। जैसे मान लो हमने कहा नियोजन, नियोजन का मतलब क्या है? नियोजन का मतलब लक्ष्य तय करना, और लक्ष्य हमने तय किए हैं कितनी यूनिट के, 100 यूनिट उत्पादन करने के। तो ये क्या है, हमारा लक्ष्य है। आ रही बात समझ में? तो अगर मान लो हम नियोजन नहीं करेंगे, ये लक्ष्य तय ही नहीं करेंगे, तो कंट्रोल क्या करेंगे, किस चीज पर नियंत्रण करेंगे, या हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कितना करना था, या लोग जो काम कर रहे हैं उनको हम किस आधार पर कह सकेंगे कि आपने ठीक से उत्पादन नहीं किया। तो नियोजन तो होना ही चाहिए, सबसे मस्त है, ठीक है, तभी जाकर के नियंत्रण संभव होता है। एक बात तो हमें यह समझ में आती। दूसरी बात अगर हम ये कहें कि अगर केवल लक्ष्य हो और नियंत्रण ना हो तो लक्ष्यों का भी कोई काम नहीं है, नियोजन का भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपने लक्ष्य तय कर दिए सौ उत्पादन करने का और लोग अपनी इच्छा से काम कर रहे हैं, उनने कितना उत्पादन किया है कितना नहीं किया है इससे कोई लेना देना नहीं है, तो भी संगठन अपने लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाएगा, संगठन सफल नहीं होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों एक दूसरे से बड़े गहराई से जुड़े हुए हैं, नियोजन और नियंत्रण दोनों। अगर मान लो हम यहां पर बात करें कि नियंत्रण के बिना नियोजन अर्थहीन है, ठीक है, समझने की इसे कोशिश हम करते हैं, तो बिना नियंत्रण के नियोजन संभव ही नहीं है, क्योंकि वास्तविक प्रगति को मापने और उसमें उत्पादन में जो कमी हुई है उसको मालूम करने के लिए प्रगति के प्रमाप की आवश्यकता होती है। प्रमाप का मतलब होता है स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड का मतलब यह होता है कि हमें कितना उत्पादन करना है एक महीने में, यह हमें पहले से पता होना चाहिए, तभी तो हम ये देखेंगे कि जो कर्मचारी हैं उनकी रफ्तार कितनी है उत्पादन करने की। और महीने भर में जैसे हमने 100 यूनिट का एक एग्जांपल यहां पर लिया है, उसी को हम बार-बार दोहरा रहे हैं, तो 100 यूनिट का हमने लक्ष्य तय किए हैं, उसके अनुसार लोग उत्पादन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर मान लो हमने नियोजन ही नहीं किया है तो नियंत्रण किसी भी स्थिति में होगा ही नहीं, ठीक है। और हमें विचलन जो है, डेविएशन जो है, डेविएशन कितना कि हमने 100 यूनिट का लक्ष्य रखा था, उत्पादन कितना हुआ है 80, तो 20 यूनिट का क्या है, विचलन है, तो विचलन का हमें पता ही नहीं चलेगा यदि मान लो हमारी नियोजन नहीं होगी तो, या प्लानिंग नहीं होगी तो, या लक्ष्य हमारे नहीं होंगे तो। उसी तरह से हम बात करें कि अगर नियोजन है हमारा लेकिन नियंत्रण नहीं है तो भी हमारा संगठन सफल नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि यदि मान लो हमने कर दिए लक्ष्य तय कर दिए कि हमें कितना उत्पादन करना है, सौ यूनिट का उत्पादन करना है। ये हमारा नियोजन तो है, ठीक है, लेकिन किसी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं है। तो जो कर्मचारी है वो अपनी स्वेच्छा से काम करते रहेंगे, ठीक है, उनके सामने कोई टारगेट तो ऐसा नहीं है, या टारगेट है भी तो उन्हें देखने वाला तो कोई है ही नहीं। मानव स्वभाव ऐसा होता है कि वो अपने पद से भटक ही जाता है, तो स्वाभाविक रूप से अगर नियंत्रण नहीं होगा तो जो कर्मचारी है वो ठीक ढंग से काम नहीं करेंगे। तो एक दूसरे के बिना ये अर्थहीन है और मूल्यहीन हो जाते हैं, प्रभावहीन हो जाते हैं। अर्थात नियोजन भी आवश्यक है और नियंत्रण भी आवश्यक है, तभी जाकर के संगठन सफल होगा। अब हम बात करें कि ये जो नियंत्रण है इसका महत्व क्या है संगठन के अंदर। सबसे पहले हम बात करें योजना का निष्पादन। बहुत सिंपल सी बात है, यदि कोई संगठन है, यदि कोई संगठन है और उसमें कोई योजना निर्धारित की गई है, कोई प्लानिंग की गई है कि भविष्य में हमें क्या उत्पादन करना है, कितना लाभ कमाना है, कितने यूनिट का उत्पादन करना है, नई फैक्ट्री लगाना है, नई यूनिट लगाना है, ये हमारे भविष्य की प्लानिंग है। अब जो भी भविष्य की प्लानिंग है, इन सारी चीजों का दारोमदार जो है या उनकी वास्तविक स्थिति में सफलता का जो दारोमदार है वो किसके ऊपर निर्भर करता है? नियंत्रण के ऊपर निर्भर करता है। ठीक है, योजना बनाने अकेले से कोई काम नहीं होता है, उसे लागू करके उस पर कंट्रोल तरीके से संचालन करना अनिवार्य होता है। फिर प्रत्यायोजन की प्रक्रिया को क्या करता है, ये आसान बना देता है या उसमें सहायक है। जैसे प्रत्यायोजन का मतलब यह होता है कि मेरे पास जो अतिरिक्त काम है वो मैं अपने अधीनस्थ अधिकारी को दे दूं और उसके कार्य निष्पादन या उस कार्य को करने के संबंध में जो अधिकार है वो भी मैं अपने अधीनस्थ अधिकारी को दे दूं। ये किस स्थिति को कहते हैं हम? प्रत्यायोजन को। अब जब मैंने अपना दायित्व तो अपने अधीनस्थ को सौंप दिया है तो उस, और उसके साथ उसको संचालित करने के अधिकार भी सौंप दिए हैं, तो मुझे ये देखना भी होगा कि वो जो कर्मचारी है जिसको मैंने काम सौंपा है और कार्य करने के संबंध में अधिकार दिए हैं वो ठीक ढंग से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर वो ठीक ढंग से काम नहीं करेगा तो उस पर कंट्रोल किया जाएगा या फिर उससे कार्य वापस ले लिया जाएगा, नए व्यक्ति, कुशल व्यक्ति को यह कार्य दिया जाएगा। ठीक है, तो प्रत्यायोजन की सफलता किसके ऊपर निर्भर करती है? नियंत्रण के ऊपर निर्भर करती है। फिर हमने कहा समन्वय, कोऑर्डिनेशन। पूरे संगठन में जो समन्वय है वो भी नियंत्रण के माध्यम से ही संभव है। जैसे मान लो हमने कहा कि एक, एक संगठन है, एक व्यवसाय है। अब ये जो व्यवसाय है, इस व्यवसाय में एक जो विभाग है जिसे हम कहते हैं उत्पादन विभाग, और एक विभाग कौन सा हमारा विपणन विभाग, और एक है हमारा विभाग खरीदी विभाग, जो क्या करता है, सामान को खरीदता है। अब सिंपल सी बात है कि अगर हम ये व्यवसाय किसका है, हमने कह दिया ये बनाता है भैया मोबाइल, मोबाइल बनाने वाली कंपनी है, और ये जो विपणन मतलब मार्केटिंग वाला है, इनको हर महीने कितने मोबाइल बेचने हैं, तो एक हजार मोबाइल बेचने हैं।
कंपनी में एक हज़ार मोबाइल बनते हैं तो उत्पादन भी कितने का होगा? एक हज़ार का होगा। एक हज़ार का उत्पादन, एक हज़ार का क्या हो जाएगा? विपणन। और एक हज़ार उत्पादन करने के लिए जो खरीदी विभाग है वो एक हज़ार मोबाइल बना सके, इसके लिए क्या माल खरीदेगा? कच्चा माल, हम सबको पता है। अब बहुत सिंपल से तरीका है, अगर विपणन या मार्केटिंग विभाग जो है, विक्रय विभाग जो है, ये पिछले महीने केवल कितने मोबाइल बेच पाता है? 800 मोबाइल बिकते हैं, और 800 मोबाइल बिके तो 200 का क्या हो गया? स्टॉक रह गया किसी भी कारण से, या बिक्री लगातार घट रहा है, 800 मोबाइल ही हमारे बिक रहे, 200 हमारे स्टॉक में रह जा रहे। और अगर मान लो उत्पादन विभाग के साथ ये विपणन विभाग बात नहीं करेगा, ठीक है, तो ये अगले महीने भी क्या करेगा, इस महीने इसने 1000 बनाए, अगले महीने भी 1000 बनाएगा, अगले महीने भी 1000 बनाएगा, अगले महीने भी 1000 बनाएगा। आ रही बात समझ में? ठीक है, तो क्या होता जाएगा, हर महीने अगर 800 ही बिकेंगे तो 200 का हमेशा हर महीने स्टॉक बचा रहेगा। तो विपणन विभाग किससे बात करेगा? उत्पादन विभाग से बात करेगा और इससे कहेगा कि हमारे पास पिछले महीने के 200 मोबाइल पड़े हुए हैं, आप इस महीने केवल कितने मोबाइल खरीदना, 800 मोबाइल ही, सॉरी 800 मोबाइल ही बनाना। अब उत्पादन विभाग को जब यह पता चलेगा तो ये खरीदी विभाग से बात करेगा कि आप ना पिछले महीने जो 1000 मोबाइल के लिए कच्चा माल खरीदे थे, इस महीने केवल 800 मोबाइल के लिए ही कच्चा माल खरीदना। तो आपस में इनमें क्या हो रहा है, संप्रेषण हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है। अब ये कम्युनिकेशन जो हो रहा है, ये सारी चीजें इसके कारण से संगठन का नुकसान नहीं होगा, लेकिन इसमें नियंत्रण कहां आता है? अब देखो जरा, अब ये जो विपणन विभाग है, यदि मान लो ये 800 मोबाइल बेच रहा है, ठीक है, तो ये 200 मोबाइल नहीं बेच रहा है, तो जो व्यवसाय का मालिक है, इस विपणन विभाग का जो मैनेजर है, उसको नियंत्रण में लेगा, कंट्रोल में लेगा और बोलेगा कि भैया 200 मोबाइल क्यों नहीं बिके, उसके कारणों को वो जानेगा और कारणों को जान करके 200 मोबाइल या तो बेचने के संबंध में वो प्रयास करेगा कि 200 मोबाइल को बेचा जाए, या यदि मान लो ये 800 ही मोबाइल बिक रहे हैं, 200 नहीं बिकेंगे किसी भी तरह से, ठीक है, तो फिर अपनी नीति में क्या करेगा, वो बदलाव करेगा और नीति में बदलाव करके उत्पादन को कितना करेगा, 800 करेगा। ठीक है, तो ये जो मालिक है ये इन सारे के सारे विभागों के बीच में समन्वय करता है और देखता है कि कौन सा विभाग कैसे काम कर रहा है, उत्पादन वाला विभाग है या विपणन वाला विभाग है या माल खरीदी वाला विभाग है, इन सबको वो क्या कर रहा है, हर महीने चेक कर रहा है। और चेक करने का मतलब क्या होता है, नियंत्रण करना, और नियंत्रण के माध्यम से ही वो संगठन का बेहतर संचालन कर पाता है। आगे हम देखें भविष्य के लिए योजना बनाना।
ये भी तय बात है, जैसे अभी हमने कहा कि अगर हमारा माल हर महीने 200 यूनिट बच जाती है या 200 मोबाइल हर महीने हमारे बच जाते हैं, तो भविष्य के लिए योजना बनाने के संदर्भ में जो मालिक है उसको ये सूचना मिल जाएगी कि मोबाइल का जो मार्केट है वो गिर रहा है, हमें क्या करना है, या तो कोई नई चीज बनाना है, अब नई चीज का उत्पादन करना होगा, या फिर मोबाइल की कुछ क्वालिटी में ऐसा बदलाव करना होगा कि हमारे मोबाइल की डिमांड बढ़ जाए। आ रही बात समझ में? तो भविष्य के लिए योजना बनाने का काम भी किसके माध्यम से होता है? नियंत्रण के माध्यम से ही होता है। फिर अभिप्रेरणा का साधन, बहुत सिंपल सी बात है कि यदि मान लो कोई व्यक्ति मन लगा करके काम कर रहा है, अपने उद्देश्यों या संगठन के लक्ष्यों के प्रति निष्ठावान है और बड़े कुशलतापूर्वक अपने कार्यों का निष्पादन कर रहा है, ठीक है, और उसको जो लक्ष्य दिए गए हैं उन लक्ष्यों से बहुत अच्छा वो काम कर रहा है, तो अच्छा काम किया है उसने या नहीं किया है ये पता कैसे चलता है हमें? नियंत्रण के माध्यम से। और अगर मान लो कोई व्यक्ति अच्छा काम कर रहा है तो उसे अच्छे काम करने के संदर्भ में पारितोषिक प्राप्त होना चाहिए, पुरस्कार या सम्मान मिलना चाहिए। तो ये नियंत्रण कहीं ना कहीं अभिप्रेरणा का साधन भी बनता है। फिर हमने कहा अंत में ये कुशलता में भी क्या करता है, वृद्धि करता है। एफिशिएंसी इससे क्या होती है, बढ़ जाती है। एफिशिएंसी बढ़ जाती है का सीधा सा काम यह है, हम ये देख सकते हैं यहाँ पर कि जो कंट्रोलर है या मैनेजर है या सुपरवाइजर है, वो यदि देखेगा और श्रमिक को ये हमेशा पता है कि मेरे ऊपर सुपरविजन रखा जा रहा है, मेरे अपने लक्ष्य है, उन लक्ष्यों के अनुसार मुझे काम करना है, अगर मैंने काम नहीं किया और मेरे कार्य में किसी प्रकार की कोई लापरवाही पाई गई तो मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकती है, ठीक है। तो वो अपने कार्य को बेहतर ढंग से करने का प्रयास करता है, ठीक है। उस कार्य को करने का जो सही तरीका है, ठीक है, उसके लिए वो लगातार सीखता रहता है। इस तरह से उसके कार्य में कुशलता आ जाती है, ठीक है। तो कार्य कुशलता में वृद्धि होता है, करता है, अभिप्रेरणा का यह साधन बनता है, भविष्य की नीतियों के निर्माण में इसका महत्वपूर्ण योगदान है, ये संगठन में समन्वय करने के लिए बड़ा ही जरूरी है और प्रत्यायोजन की प्रक्रिया को यह सफल बनाता है और योजना के निष्पादन में इसका महत्वपूर्ण योगदान है। किसका? नियंत्रण का। आगे हम देखें जो नियंत्रण है इसकी क्या सीमाएँ हैं, इसकी क्या लिमिटेशन है, कुछ समस्याएँ भी है क्या इसकी? तो बिल्कुल इसकी कुछ समस्याएँ हैं। जैसे हमने कहा बाहरी तत्वों पर नियंत्रण नहीं, बहुत सिंपल सी बात है। जैसे संगठन के अंदर दो तत्व होते हैं, एक आंतरिक तत्व होते हैं और एक कौन से होते हैं, बाहरी तत्व। आंतरिक तत्वों का हमने कहा कि हमारे संगठन के श्रमिक, फिर संगठन के अंदर हमने कह दिया मशीनरी, फिर संगठन के अंदर हमने कह दिया वित्त, या इसके अंदर ही हमने बात कही उत्पादन तकनीक, ये सब क्या है, हमारे आंतरिक तत्व है, कारक है। बाहरी तत्व में हमने कहा सरकार या सरकार की नीतियाँ, जैसे मूल्य नीति हुई सरकार की, या सरकार की नीति, कर नीति की हम बात कर सकते हैं, एक सरकार की कर नीति है। या बाह्य कारकों में हम बात करें तो बाजार जो है, बाजार हमारे नियंत्रण में नहीं होता है, ठीक है। समाज के जो मूल्य हैं वो हमारे नियंत्रण में नहीं है। इसके अलावा हमारे जो अन्य प्रतिस्पर्धी हैं वो भी हमारे नियंत्रण में नहीं होते। तो इस तरह से ये जो बाह्य कारक होते हैं इन पर नियंत्रण नहीं रखा जा सकता। आंतरिक कारकों पे तो हम नियंत्रण रख सकते हैं, श्रमिकों में नियंत्रण रख सकते हैं, जो हमारी मशीनरी है उस पर नियंत्रण हमारा है, जो हमारे संगठन के अंदर का वित्त है उस पर हमारा नियंत्रण है, उत्पादन की तकनीक को हम आसानी से बदल सकते हैं, ठीक है, ये सब हमारे आंतरिक कारक है। लेकिन जो बाह्य कारक है, जैसे सरकार की नीति, अब सरकार की जो मूल्य नीति है उसमें सरकार ने कोई बदलाव कर दिया, किसी वस्तु की जो मैक्सिमम रिटेल प्राइस है उसको घटा दिया, कम कर दिया, तो स्वाभाविक रूप से हम जो चीज का उत्पादन कर रहे हैं उसकी कीमत भी हमें क्या करनी होगी, घटानी होगी। कर नीति हो सकता है दो प्रकार के टैक्स होते हैं, एक होता है हमारा डायरेक्ट टैक्स और एक होता है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स को बढ़ा देना या इनडायरेक्ट टैक्स को कम कर देना या बढ़ा देना, ये सारी चीजें किसके हाथ में होती है, सरकार के हाथ में। सरकार जैसा करेगी वैसा ही आपको करना होगा। या बाजार शक्तियाँ जो होती है, बाजार में किन चीजों का प्रचलन हो रहा है, बाजार में कब किस चीज की डिमांड हो, ये आपके नियंत्रण में नहीं होता है। वैसे ही समाज के मूल्य, आप कौन सी चीजों का उत्पादन कर रहे हैं, समाज उन चीजों को खरीदने के लिए तैयार है या नहीं है, या फिर समाज में किसी बाह्य कारक की वजह से आ, वो वस्तु जो आप उत्पादित कर रहे हो उसके उत्पादन की खरीदी में क्या हो जाए, घटौती हो जाए, क्योंकि समाज ने अपने मूल्य परिवर्तित कर दिए या समाज के मूल्यों के संबंध में कोई नई चीज उजागर हो गई, तो वो उन सब चीजों को खरीदने के लिए क्या करेगा, फिर उनका प्रचलन धीरे-धीरे कम हो जाएगा। वैसे ही प्रतिस्पर्धी जो आप ही की तरह की वस्तुएँ बनाने का काम करते हैं मार्केट में, तो उन पर भी आपका नियंत्रण नहीं है। अगर मान लो आप एक मोबाइल बना रहे हो, आपका मोबाइल के जो फीचर हैं वो दस हजार में आप मोबाइल बना रहे हो और उसमें सारे फीचर दे रहे हो, उन्हीं सारे फीचर को देने वाली एक और कंपनी आती है मोबाइल की, वो आठ हजार में मोबाइल बेचेगी, तो आठ हजार में बेचेगी, उस पर तो आपका कोई नियंत्रण नहीं है, वो बाहरी तत्व है। तो जो बाहरी तत्व होते हैं इन पर आपका कोई नियंत्रण नहीं रहता है। ये नियंत्रण की क्या है, एक तरह से हम कह सकते हैं सीमा है या कमजोरी है। फिर हम बात करें अगला, प्रमापों के निर्धारण में कठिनाई। प्रमापों के निर्धारण में जैसा कि हमने कहा कि संगठन में हमें क्या करना है, नियंत्रण करना है, लेकिन नियंत्रण करने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि हमने प्रमाप तय किए हों। प्रमाप का मतलब जैसा कि मैंने अभी बताया था, स्टैंडर्ड।
स्टैंडर्ड का मतलब प्रमाप मतलब एक तरह से स्टैंडर्ड, या हम क्या कह सकते हैं इनको लक्ष्य, ठीक है। कि हमने कहा कि प्रतिदिन हम कितना उत्पादन करेंगे, 100 यूनिट का उत्पादन करेंगे। ये क्या है, हमारे लक्ष्य है या प्रमाप है। अब ये प्रमाप तय करना कि एक दिन में 100 मोबाइल ही उत्पादन हो, ये बड़ा कठिन कार्य है, ठीक है। हो सकता है 80 के लिए ही हमारे संगठन की कैपेसिटी हो, जो मशीनरी या जो श्रमिक हमारे यहाँ लगे हैं केवल वो 80 ही उत्पादन कर सकते हैं, लेकिन हमने प्रमाप 100 तय कर दिए हैं, तो 100 होंगे, 110 होंगे, 90 होंगे, 80 होंगे। ये तय करना कि एक दिन में हम कितना उत्पादन करेंगे, इसका प्रमाप तय करना, स्टैंडर्ड तय करना, लक्ष्य तय करना अपने आप में क्या है, कठिन कार्य है। हो सकता है कि शुरुआत में हमने ठीक से अनुमान नहीं लगाया और ज्यादा मात्रा में क्या कर दिया, हमने प्रमाप तय कर दिया, लक्ष्य तय कर दिया कि 100 यूनिट हमें उत्पादन करना है, और हमारा पूरा संगठन काम कर रहा है और प्रतिदिन 100 यूनिट उत्पादन ही नहीं कर पा रहा है। 100 यूनिट मतलब 100 मोबाइल उत्पादन ही नहीं कर पा रहा, पूरी ताकत लगा करके भी कितने उत्पादित हो रहे हैं, 80 ही <coughs> उत्पादित हो रहे हैं। तो प्रमाप तय करने में कठिनाई है। फिर व्यक्तिगत जिम्मेदारी तय करने में कठिनाई, यह भी एक समस्या है आधुनिक समय में, जबकि एक ही कार्य को पूरा करने के लिए कई सारे लोग लगे हुए हैं या एक कार्य कई सारी प्रक्रियाओं से होकर के गुजरता है। जब बहुत सारी प्रक्रियाओं से होकर के कार्य गुजरेगा, ठीक है, तो उसमें किसी एक व्यक्ति की जिम्मेदारी तय करना बड़ा कठिन काम हो जाता है। जैसे मान लो किसी उद्योग के अंदर हमने कहा एक कार का निर्माण हो रहा है, अब कार का जो निर्माण है उसकी एक लंबी प्रक्रिया है, लंबी प्रोसीजर है जिसमें कार्य बनकर के बाहर निकलेगी। अब उसमें किस स्टेज पर जाकर के किस व्यक्ति की कमियाँ हैं उसको तय करना, निर्धारित करना बड़ा कठिन हो जाता। तो व्यक्तिगत जिम्मेदारी तय करना एक बड़ी कठिन काम है। फिर एक खर्चीली प्रक्रिया है, क्योंकि इसके लिए हमें क्या रखने होते हैं, सुपरवाइजर या पर्यवेक्षकों की पर्यवेक्षकों की एक पूरी टीम हमें रखनी होती है, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, सुपरवाइजर, ठीक है। सुपरवाइजर की पूरी टीम हमें रखनी होगी जो श्रमिकों पर नियंत्रण रखेंगे। फिर सुपरवाइजर के ऊपर भी कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो सहायक प्रबंधक के लेवल का होगा, जो सुपरवाइजर पर नियंत्रण रखेगा। फिर उनके ऊपर भी कोई अधिकारी होगा, कोई प्रबंधक होगा जो सहायक प्रबंधकों के ऊपर नियंत्रण रखेगा। तो इस तरह से एक सोपान श्रृंखला होती है जो इस पूरी नियंत्रण प्रक्रिया के लिए संगठन के अंदर स्थापित की जाती है। अब यह पूरी सोपान श्रृंखला जिसमें बहुत सारे अधिकारी कर्मचारी काम कर रहे हैं, इन सबको वेतन देना होगा, तो स्वाभाविक रूप से नियंत्रण की जो प्रक्रिया है वो क्या है, खर्चीली होती है। फिर अंत में हम ये कह सकते हैं कि एक मानवीय समस्या इसके साथ जुड़ी हुई होती है। ह्यूमन एरर की हमेशा एक संभावना होती है जहाँ पर भी मानव काम करते हैं। अब नियंत्रण में हमने तो ये तय कर दिया कि 100 यूनिट का उत्पादन करना ही है आपको एक दिन में, लेकिन मानव है, उससे कोई गलती हो गई तो क्या 100 यूनिट का उत्पादन नहीं हुआ तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाए, ठीक है। ये हमेशा एक समस्या बनी होती है नियंत्रण प्रक्रिया के साथ में। और जो मानवीय समस्याएं हैं उसके कारण से हम कभी भी व्यक्तिगत जिम्मेदारी तय नहीं कर पाते हैं, ठीक है, और अंततः हमारा जो संगठन है वो अपने लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये तो चीजें हम कह सकते हैं कि कुछ ऐसी कमियां हैं, कुछ सीमाएं हैं जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि नियंत्रण 100% रूप से या 100% रूप से संगठन के अंदर कमियों को खत्म कर सके। या यूं कहते हैं, हम ये कहें कि नियंत्रण अगर है, बेहतर कंट्रोल है, तो संगठन में किसी प्रकार की कोई लापरवाही होगी ही नहीं, संगठन अपने लक्ष्यों को 100% प्राप्त कर लेगा, ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि इसकी भी कुछ अपनी सीमाएं होती हैं, ठीक है। हम अगले लेक्चर में मिलेंगे जिसमें नियंत्रण की प्रक्रिया, प्रोसेस क्या है उसको समझने का प्रयास करेंगे और एक बेहतर नियंत्रण प्रणाली क्या होती है उसके विषय पर भी चर्चा करेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।